नमस्कार दोस्तों online help के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हो कि facebook account कैसे create करते हैं आप लोग को लग रहा हो कि facebook account create करना तो बहुत ही simple है facebook account facebook download किये number डाले नाम लेके photo upload कर दी facebook account create हो गया लेकिन इतना तो सब करते हैं लेकिन अ आपका ID थोड़ा अच्छा दिखना चाहिए आप किस सहर से हैं आप current में अभी कहां रह रहे हैं आप कौन से language जानते हैं ठीक है कौन-कौन से भासा आप जानते हैं आप किस party को support करते हैं आप किस धर्म के हैं यह सब चीजे कैसे जो है डाल सकते हैं आप साधी सुदा है या प्लेस्टोर से बहुत ही आसान है आपको नीचे description में भी link मिल जाएगा वहां से भी आप चाहें तो इसे install कर सकते हैं जब आप इसे install करने के वाद इस application को open करेंगे तो आपके सामने कुछ इस type का interface सो होगा यहां पर मैंने कुछ account लोग-in किया इस वज़े से वह account यहां पर आप में नहीं सो होगा तो यहां पर आपके पास होगा login to facebook और create new facebook account तो इस पर आपको create new facebook account पर click कर देना है उस पर click करने के वाद आपको simply next पर click करना है next पर click करने के वाद यहां पर आपको अपना name type करना है बहुत step by step बताऊंगा वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकि जो आप जाएंगो उसके facebook ID पर तो कुछ भी यानि कि अच्छा नहीं लगगा आपको facebook ID तो चलिए देखते हैं कि आपको यहां पर date of worth सेलेक्ट करना है date of worth आप सेलेक्ट किजिए थोड़ा साफधानी से आप क्योंकि आपको यह date of worth अगर याद रहेगा तो कभी अगर भव एक हजार पंद्रहसो दो हजार लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज़ देते तो ऐसी स्थिति में facebook को लगता है कि यह कोई रोबोट होगा और उसी स्थिति में facebook जो है आपके account को लॉग कर दीता है ठीक है तो उसी स्थिति में date of worth आपको पता होना चाहिए तो यहां प अगर आप mobile नमबर डालना चाहते तो mobile नमबर डालने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और अगर आप email से डालना चाहते हैं तो sign up with email address पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने आपके गूगल जो भी आपने Gmail क्रेट किये होंगे वह आपको यहां पर सो हो उसमें से कोई भी Gmail आपको सेलेक्ट कर लेना है ठीक है उसके बाद आपको next पर क्लिक करना है next पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपसे password पूछा जाएगा तो आप अपना password जो है create कर लीजे अगर आपको password ऐसा होना चीज जो आपको याद रहे क्योंकि कई बार लोग password create करन हैं तो इससे क्या हो कि वो password आपको याद रहेगा ठीक है और कोई आपके account को hack भी नहीं कर पाएगा क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं आपके जो अपने उसका जो mobile नमर होता है उसी को password में डाल देते हैं तो ऐसी सीथी में क्या होता है कि जो mobile नमर आपने password में डाला सकता है तो इसलिए आप अपना mobile नमर पासवर्ड में डालें अब नेस्ट पे क्लिक करते हैं नेस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहां पे sign up पे click करेंगे तो आपके सामने जो है यह create account create हो रहा है इसमें थोड़ा सा time लगा देखिए आप जो है account create हो चुका है तो हम दे तो यहां पे अगर आप password save करना चाहते तो save कर लिए ठीक है इसके बाद यानि कि यहां पे आपको दीख जागा आपके contact list में जो लोग होंगे अगर वो लोग यहां पे facebook करने हैं तो आपको यहां पे दीख जागा आप चाहें तो उन लोग को friend request यहां पे send कर सकते हैं ठीक ह तो यहां पे आपको friend request करने का option मिल जागा तो आप जितने लोग को चाहें उतने लोग को friend request कर सकते हैं उसके बाद आपको next पे click करना है next पे जैसे आप click करेंगे तो यहां पे आपको जो बोलेगा invite करने के लिए जो भी आपके friend जो भी आपके मतलब आपने contact में save किया है number अगर वो लोग facebook पे नहीं तो आप चाहें उन सबको चाहते हैं invite करना तो आपको invite पे click करना invite all पे click करेंगे तो जितने भी आपके contact में जो लोग होंगे उसी message चला जाएगा कि आपने facebook account बनाया है ठीक है और आपका facebook account का link भी उसे मिल जागा तो अगर वह पहले से facebook account बनाया जाएगा ऐसा नहीं होता है message अगर जाएगा तो balance आपका नहीं करेगा ठीक है यहाँ पे उसके बाद आप नहीं वेजना चाहते तो आपको done पे click कर देना है जैसी आप done पे click कर देते हैं आपके सामने कुछ इस टैप का page open हो जाता है अब main बारी जो है अब आती है कि आपक verify करना है ठीक है तो यहाँ पे आपको चाहें तो आप verify करने का option आता है तो आप जो code आएगा आपके number पर या email पर उसे डाल देना है अगर आपके phone में email है जो आपने already phone में आपके जिस phone से आप एकांट बना रहे है अगर उसी phone में email है तो हो सकता है verify करने का जो message हो नहीं भ क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस ट्वा पेज ओपेन होगा मैं आपको दिखाता हूं स्टेप बर स्टेप बताऊंगा ठीक है तो यहाँ पे आपको व्यू प्रॉफाइल पे क्लिक करना है जैसे आफ रूक शिर अनुच यह प्रॉफाइल पेशिए अपलोड करने जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको एक अपना प्रोफाइल फिक्चर अप्लोड कर देना है जो भी आप अपना प्रोफाइल फिक्चर में लगना चाहते हैं आप अपना फोटो अप्लोड कर दीजेगा ठीक है और उसके बाद यूज पे क्लिक कर देना है जैसे आप यू cover photo aid करने के लिए बोला जागा cover photo यानि कि आपके ID पर कोई click करेगा तो cover में photo दिखेगा है तो यहाँ पर cover photo आप लगा सकते हैं तो यहाँ पर मैंने एक photo select कर लिया है यहाँ पर उसके बाद आपको फिर से उस पर upload पर click कर देना है तो जैसे आप इस पर click कर देंगे यह जो है upload हो जागा cover photo भी दिखेए इसके बाद एक featured photo भी होता है तो आपके ID को एक अच्छा look देने के लिए आपको featured photo भी aid करना होगा तो भी मैं आपको बताऊंगे कि कैसे आप featured photo aid कर सकते हैं तो यहां पर आता है what is on your mind तो यह एक तरह से आता है option की आप जो है पहला post आप लिख सकते हैं जो भी आपके दिमाग में है चाहें आपको कुछ भी है लो लिख करके एक post कर दिजिए successfully आपका जो profile है यहां पर इस यहां तक complete हो गया अब अब आपके profile पर कोई आएगा तो यह शिर्फ आपको दिख रहा है आपके profile पर कुछ सब्सक् rare लाइगा तो तो बस यह चिज़े दिखेंगा आपके दिखेंगंगे और नीचे कुछ करने के वाद जैसे आपको यहाँ पर एक option मिलेगा details का एड details पर आपको click कर देना है अब यहाँ पर आता है कि आप किसी school से पर हैं वो सब चीजे तो अगर आप किसी school में गए हैं तो यहाँ पर आपको aid high school पर click करना है ठीक है और जैसी आप add high school पे click करेंगे तो यहां पे आपको जो है जोगी आप high school रखना मतलब आप जिस high school से उसे आप search कर लीजिएगा ठीक है तो यहां पे मैं search कर लेता हूँ तो आपका high school saw हो जाएगा उसे आपको select कर लेना है उसके बाद यहाँ पर save पर click कर देना है अगर आपका high school so नहीं हो रहा है तो आप हमें नीचे comment किजेगा मैं आपको बता दूँगा कि कैसे आप जो अगर आपका high school नहीं भी so करता है तो भी आप aid कर सकते हैं और अगर आप एक बार create कर दिया अपने high school के नाम से page आपने aid कर लिया तो जो भी आदमी search करेगा अगर दूसरा आपके high school का कोई भी search करेगा तो उसे जो है दिख जागा कि आपका भी high school है मतलब facebook पे है ठीक है तो यहाँ पर high school को हमने aid कर दिया पर इंडिया का तो आप जीशी चाहिए उसे select कर सकते होम कर कहा है वह आपको यहां पर लीग देना उसके बाद आपको save पर click कर देना है तो जैसे आप save पर click कर देंगा तो यह successfully save हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि जैसे it successfully यहां पर से हो चुका है अब यहाँ पर आता है डिलेसंसी पर इस टेस का याने कि यह में है कि आप साधी सूदा है या नहीं है आपकी गल्फेंट है या नहीं है तो यह कैसे एड करना है तो इस पakersmen करने के बाद आपको यहां पर जैसे की ये तीर्वाला दिख रहा हुगा तिन लिखने के बाद आप चाहें तो आप अपने पती-पत्नी को एड कर सकते हैं तो आपके आईडी पर लिखाएगा मैडेट टू जिसको भी आप एड करेंगा उसका नाम आएगा ठीक है तो फिलाल मैं सिंगल सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद मैं यहां पर सेव पर क्लिक कर देता हूँ जैसी मैं सेव पर क्लिक कर दूँगा यहां पर आप देख सकते हैं कि इतना कुछ मैंने सक्सेश्पुली इसमें एड कर दिया है अब यहां पर आता है एड वर्क में आपको वह चीज़े एड करना है जहां पर आप काम करते हैं तो जैसी यहां पर आया कहां पर आप काम करना कर रहे हैं तो अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो इसे कंपनी को आपको सेलेट करना है ठीक है अधर वाइज आप Facebook भी डाल सकते हैं और यहां पे आपको Save पे क्लिक कर देना है तो इतना कुछ लिखने के वाद आपको यहां पे Save पे क्लिक कर देना है यह जो है Save successfully हो चुका है अब आप देख सकते हैं कि आपके प्रोफाइल पर यह सारा चीज आ चुका है ठीक है तो अब आपके पास और भी चीज़े एट करने का आपसन आता है what is your life यहां पर आपको एक पैंसिल का इकन दिख रहा हुआ तो इस पर आपको क्लिक करना है आपका जो फेवरेट फूड है वो क्या है तो यानि कि आप आप लिएकना चाहते हैं इस्तटी इस माइह घूआप ग्र मिक प्रेंग ना चागते हैं तो एक視约 कना चाहते हैं तो इस प्रीडिंग जो भी आपको जैसे की प्लेइंग आफ श्यां नुकि आपको अच्छा लगता हुआ जो चीज़ आप लेक सकते हैं अ ठीक है तो इसके बाद यहाँ पे मैं shape कर देता हूं इसके बाद यहाँ पे आप देख सोगे कि यह चीजें successfully आपका जो है एड हो चुका है अब यहाँ पे फिर चे आपको एडीट profile पे click करना है अब यहाँ पे जब आप edit profile पे click करेंगे तो यहाँ पे edit your award info पे आपको click कर देना है जैसे आप award info पे click कर देंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछी step का page open हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आपको date of अपना जो आपका birthday है वो दीखेगा gender हो गयरा सब कुछ दीखेगा आप यहाँ पे चाहें तो blood group को add कर सकते हैं ठीक है अगर आपका कोई nick name है जैसी के आपको किसी दूसरे नाम से भी बुलाया जाता है तो उसे आप यहाँ पे एड कर सकते हैं यहाँ पे आपको option मिलता है एड family members का तो आप चाहें तो अपने भाई बहन अगर आपका भाई या बहन है Facebook पे तो आप उसे भी aid कर सकते हैं ठीक है तो यह सब आप तभी aid कर सकते हैं जब आपका friend request accept किया रहेगा अभी तो मैंने इस ID को create किया है इसलिए मैं अभी यहाँ पे aid नहीं कर सकता हूँ हो सकता है मैं आपको अगली वीडियो में भी आपको बता दू कि कैसे आप family member को aid करते हैं तो चैनल को subscribe जरूर की रहेगा यहाँ पे आपको और भी चीजें मिल जाती है जैसी कि आपके कौन-कौन से आपको TV show पसंद है कौन से movie आपको पसंद है तो आपको इस पे अगर आप पे फूटो पे क्वीर फूटो पे क्लिक करना है जैसे आप फूटो पे क्लिक करेंगे यहां पे आपको एक aid photo का option मिल जागा एड फूटो में आप अपने फोटो ले लिए जो भी फोटो पे इसमें डालना चाहते है फीचर्ड में फूटो आपको कहा पीशल वो मैं आपको दिखा देता हूं तो फेशब्स फोटों आपको यहाँ पर सू हो जागा जैसे कि मैं लीजी कि मैंने फीचर फोटो एड कर दिया यहां पर तो अब अगर कोई भी आदमी मेरे आईड़ी पिक करके ऐसे आता है माले कि मैं बैक कर लेता हूं पूरी तरह से और फ अच्छा फेस्वूक आड़ी आप इस तरह से बना सकते हैं अगर आप फेस्वूक के बारे मां और भी कुई चानना चाते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट कीजिए मैं इसके आगे और भी वीडियो बना दूंगा तो मैं मिलता है आप से अगली वीडियो में तब तक इस वीड सब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा